Hello friends, welcome to our YouTube channel Edupharmacy. आज के इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे Domstal NP 250 tablet के बारे में। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। इस दवा में मेनली दो कंटेंट है। पहला है डोमपेरिडोन मेलिएट जो कि 10 mg पर है और दूसरा है नेप्रोक्सिन सोडियम जो कि 250 mg पर रहता है। इस दवा को मार्केटेड किया जाता है टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। यहाँ 10 टैबलेट की स्ट्रिप पर आने वाली एक मेडिसिन है जो कॉस्ट करती है सिर्फ फिफ्टी एट रुपीज़। यह दवा आपको मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन पर भी उपलब्ध हो जाती है, लेकिन इसे परचेज करने के लिए आपको डॉक्टर की पर्चे की आवश्यकता होगी। तो चलिए एक एक कर हम इस दवा की विशेषताएं भी जान लेते हैं। दोस्तों, Domstal NP टैबलेट का इस्तेमाल माइग्रेन में किया जाता है। यह दवा माइग्रेन को कम करने का कार्य करती है, साथ ही ब्रेन के उन सिग्नल को भी ब्लॉक करती है जिनसे माइग्रेन से जुड़ी मिचली और उल्टी आती है। ओवरऑल देखा जाए तो इस दवा का उपयोग माइग्रेन के पेशेंट में किया जाता है। इस मेडिसिन में जैसा कि हमने आपको बताया दो कंटेन है, तो जो डोमपेरिडोन है वो जी मिचलाना और उल्टी की समस्या से राहत देता है और नेप्रोक्सिन सोडियम माइग्रेन के दर्द को कम करने में मदद करता है। अब हम बात कर लेते हैं इस दवा के डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स, नॉर्मली इस दवा को एक टैबलेट सुबह खाना खाने के बाद और एक टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद प्रतिदिन लेने की सलाह दी जाती है। एक एक टैबलेट आप सुबह शाम ले सकते हैं। बेस्ट रिजल्ट अगर आपको इस दवा का चाहिए हो तो इस मेडिसिन को लेने के बाद आप आराम कीजिएगा, आप एक अच्छी नींद लीजिए तो आपका जो माइग्रेन दर्द है वो पूरे तरह से ख़त्म हो जाएगा। साइड इफ़ेक्ट भी इस दवा के कुछ, जैसे कि अपच की समस्या होना, मुंह में सूखापन लगना जैसी समस्या आपको देखने को मिल सकती है। सावधानियों के बारे में भी हम जान लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपकी पहले से किसी प्रकार की दवाइयाँ चल रही हो उस बारे में आप अपने डॉक्टर को बताना नहीं भूलिएगा। अगर आपको लीवर से जुड़ी कोई समस्या है, किडनी से जुड़ी कोई समस्या है, अगर आपकी प्रेगनेंसी वाली कंडीशन है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो उस बारे में भी डॉक्टर को बताना नहीं भूलिएगा। इस मेडिसिन को लेने के बाद आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना है। वैसे तो आपको Domstal NP 250 tablet किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, लेकिन अगर नहीं मिल पाए तो इसके अलावा आप नेप्रेक्स डी टैबलेट ले सकते हैं। दूसरी दवा है ज़ीरो ग्रेन प्लस न्यू टैबलेट और तीसरी दवा है वोमिग्रा। इन तीनों ही दवा का कंटेंट कार्य सेम रहता है, लेकिन प्राइस वगैरह में चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। एक Domstal NP 500 tablet भी आती है। तो दोस्तों, नॉर्मली आपको इस मेडिसिन से आराम मिल जाता है, लेकिन अगर नहीं मिल पाता तब जाके डॉक्टर जो डोज हैं इसके बढ़ा देते हैं। तो आई होप आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। इसी तरह रोजाना दवाइयों से जुड़ी जानकारी आसान शब्दों में प्राप्त करने के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल Edupharmacy को Subscribe करना नहीं भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो पर।